मैं इसमिता आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चनल एड़ो क्लासिस में आज की क्लास में हम विम विधान पढ़ने जा रहे हैं और जिसे इस्थापना और तर्ग के कोश्चन के साथ समझेंगे और ये विम विधान आपके सभी एक्जाम्स के लिए बहुत महत्पूर हैं और इसमें जिदना भी डीपली इसमें फैक्ट होंगे वो सारे हम कोश्चन के माध्यम से इस्थापना और तर्ग के जो कोश्चन होते हैं उसके माध्यम से समझेंगे तो लाश्ट तक बने रहिएगा और हो सकता है जैसे आपने मिधक को समझा है मिधक की क्लास पसंद की है वैसे ही इस क्लास में आज आज आप बिम विधान को भी समझ सकें और आपके लिए ये क्लास हेलफूल रहे तो आएए चलते हैं लेकिन उससे पहले कहना चाहूंगी अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं और आपको हमारे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा और आपका एक कॉमेंट हमारे लिए महतुर रखता है तो कॉमेंट वोक्स में ह हमें जरूर बताईएगा कि आपको ये क्लास कैसी लगी क्योंकि आपके कॉमेंट से में पता जलता है कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो आपको समझ में आ रहा है या नहीं अगर नहीं आ रहा है तो आप हमें बताईए हम इसमें इंप्रोग करेंगे इसलिए मैं कहती हूँ कि आ आप लोग भी इसको help करिए, ज्यादा से यदर लोगों तक पहुंचाईए, like करिए, share करिए, okay, कम से कम एक मित्र, कम से कम दस लोगों तो तक इस class को पहुंचाए, तो अच्छा लगेगा, okay, तो चलते हैं, start करेंगी, और साथ ही, मैं बताना चाहूंगी आपको कि हमारा free telegram channel है, जहां पर नए session के लिए, हम पहले भी quiz चलाते थे, और नए session के लिए, जो हमारा net share up का PGT का exam होगा, उसके लिए daily quiz होगी, और जो class बनाएंगे, उसका free app आपको वहां पर मिल जाएगा, okay, तो join कर लिजिए, विल्कुल free है, कोई fees नहीं है, या तो आपको link comment box में मिल जा हैं, जिसके लिए आपको WhatsApp करना पड़ेगा, इस number पर, अगर आपके पास कोई भी material नहीं है, तो आप ले सकते हैं, आपके लिए बहुत ही helpful रहेगा, जिन लोगों ने लिया है, पसंद किया है, हमारा course practice set, और practice set मैंने यहां YouTube पर भी share किये हैं, बहुत सारे, अगर वो आपक question जो set किया है, आप देख सकते ही, इसको पूछा गया है, हमारे December 2018 के question पेपर में, NetJRF में, ठीक है, तो विम्ब क्या है, अगर आप इस तरीके से पढ़ते हैं, तो विम्ब आपकी समझ में नहीं आएगा कि विम्ब क्या है, जिस तरीके से मिथक मैंने आपको समझाया कि मि विम्ब को पढ़ेंगे, तो पहला जो अशरसन दिया गया है, वह है विम्ब विधान और चित्रात्मक्ता, कावे में महत पूर्ण उपादान है, इनसे कविता में सौंदरी की व्रद्धी होती है, किन्तु यह साध्य नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कहा गया है कि किन्तु यह पातिसवाजी का काम है, यह कोश्चन पूछा गया है, तो क्या यह सही है, अगर यह सही है, तो यही फैक्ट हमें ध्यान रखना है, और एक्जाम को क्वालिफाई करने का भी यही एक फंडा है, कि आप चीजों को किस तरीके से समझते हैं, कोश्चन में तथ्धी जो होते ह वही रहते हैं, सिलेवसाब का वही रहता है, बस तयार करने का ढंग अलग होता है, तो आएप पहले हम यहाँ पर व्याख्या भी इसकी देख लेते हैं, कि क्या कहा गया है, कि विम्ब विधान, देखे कोश्चन जो है, यह दोनों ही राइट हैं, दोनों ही फैक्ट जो है, इसके सही हैं, असरसन भी और रिजन भी, ठीक है, तो अब हमें क्या है समझना है सिर्फ, अगर एक बार इस कोश्चन में हम समझ लेंगे, तो सारे कोश्चन हमसे राइट होंगे, कि विम्ब विधान जो है, चित्रात्मक्ता कावे में महतपूर उपादान है, इनसे कविता में सुंदर की व्रद्धी होती, जो विम्ब होते हैं, हम उनका कविता में प्रियोग करते हैं, या हम कोई रचना लिखते हैं, कहाने लिखते हैं, तो उसमें भी विम्ब का विधान देते हैं, तो कविता में सुंदर की व्रद्धी हो जाती है, आपको मालू होगा कि पन्त देखिए विम्ब जो है विम्ब और प्रतीक दोनों ही समान हैं लेकिन थोड़ा सा जिस तरीके से हम रेखा चित्र और संसमान को पढ़ते हैं उनमें थोड़ा सा अंतर होता है वैसे ही विम्ब विधान और प्रतीक अलग-लग हैं लेकिन एक ही हैं ठीक है दोनों का प्रियोग किसके लिए किया जाते हैं प्रतीक क्यों लगाते हैं प्रतीक से सुंदर वढ़ता है कविता का वैसे ही विम से भी कविता का सुंदर वढ़ता है ठीक है तो दोनों में ही विम विधान में थोड़ा रहस्या जाता है उसी तरीके से प्रतीक में भी रहस जाता है कि प्रतीक दिया गया है उसका आर्थ क्या होगा ठीक है तो दोनों में ही रहस आत्मा रहस देखा जाता है और छायवाद आपको मालूम है कि छायवाद में रहस का वर्णन किया गया है तो विम्ब विधान जो है छायवाद का एक एक विसेस्ता मानी जा सकती हैं, ओके, आई ये निश्ट कोश्चन से हम और भी इसको डेपली समझते हैं, दूसरे कोश्चन में कहा गया है कि ये 2017 में पूझा गया है कि विम्ब अतिंद्रिय होते हैं, क्योंकि उनमें एंद्रिक्ता का होना अनिवारी है, तो यहां पे क्या ह कि अतिंद्रिय होते हैं, जबकि ये गलत है, विम्ब जो है एंद्रिय होते हैं, अतिंद्रिय नहीं होते हैं, एंद्रिय होते हैं, ओके, यहां पे क्या कहा गया है कि अब इसका आंसर क्या होगा, बी होगा, कि ए गलत होगा, और आर सही होगा, ठीक है, क्योंकि उनमें विम्ब अतींद्री होते हैं और वल की विम्ब अतींद्री होते हैं यहां भी थोड़ा मिश्टेक है कि विम्ब अतींद्री होते हैं विम्ब अतींद्री नहीं होते हैं विम्ब अतींद्री होते हैं विम्ब संबेदन से जुड़े होते हैं उनकी सबसे वड़ी विशेषता एंद्रिक्ता होती है यही वज़ा है कि सुन्दर्ता से अधिक सजीवता विम का प्रधान गुण है सुन्दर्ता से भी जैसे किसी का विम आपने दिया है तो उसमें सजीवता आ जाती है जैसे आपको रचना लिख रहे हैं किसी का उसमें वर्णन किया है आपने बिम्म के मादिम से तो उसमें सजीवता आ जाती तो होता ही है साथ में आपको समझने में भी तोड़ा आसानी होती है अलंकार में सजीवता हो सकती है लेकिन उनकी प्रयोका प्रधान उद्धिस कविता में सोंदरी लाना होता है ठीक उसी प्रकार विम्ब में सोंदरी हो सकता है लेकिन उसका काम कविता को सजीव बनाना है सुंदर्य भी है, जिस तरीके से अलंकार कविता को सुंदर्य देते हैं, उसी तरीके से विंब जो है उसको सजीवता देते हैं निष्ट देखे, निष्ट जो question है, इस थापना है, आद्य विंब आदी मनुशी की एंद्रिक कल्पना है एंद्रिक यहां पर दिया गया है तो एंद्रिक कलपना है इसलिए आगे चलकर कथात्मक तत्तों के सम्मिलन से यही आद्य विम्ब मिथक के रूप में विक्सित हुआ है तो देखिए बिम्व जो है इनको मिथक भी माना जा सकता है क्योंकि यहाँ पर दिया गया है कि मिथक के रूप में विक्सित हुए जो बिम्व है उन्ही की माध्यम से मिथक तयार हुआ है ठीक है बिम्व का ही विकास मिथक कहा जा सकता है कि यह कलपना जिसको हम कहते हैं बिम देखेंगे कि साहित में आदि विंब आदि मनुशी की एंद्रिक कलपना है। इसलिए आगे चलकर कथात्मक तत्तों के सम्मिलन से यही आदिय विंब मिथक के रूप में बिक्सित हुए। यह एक कलपना के तोर पे रखे जाते हैं कि एक कलपना जिसे आप जो है कविता लिखते हैं कि टिम टिमाते तारे तारों को आप किसी बच्चे का रूप दे सकते हैं या आप चांद को किसी व्यक्ति का नाम दे सकते हैं किसी बच्चे को तारे का नाम दे सकते हैं तो इस तरी किसे जिस तरी किसे मिथक और विम और प्रतीक ये ये मिली जूली चीजे हैं ठीक है एक कलपना के तौर पर इनको रखा जा सकता है निश्ट देखिए कोश्चन जो है आपका ये कोश्चन भी आपका पूछा गया है एक्जाम में ही विम का मुख्धे होता है वन विसे का समझ सकते हैं एक बार चीज समझ जाएंगे तो आप कोई भी किसी तरीके से रखा जाएगा आप आसानी से लगा लेंगे तो इसका रीजन क्या है कि विम्ब विधायक रचनाकार ग्यानेंद्रियों के माध्यम से अपने भावों का शमोर्तन करके उनका शम्प्रेशन करता ह और अपने विम्ब से पाठक को जोड़ता है तो यहां पे देखें दोनों ही सही होंगे क्योंकि जो रचनाकार है वो विम्बू के राही पाठक को आकर्शित करता है जो विम्ब होते हैं उनके माध्यम से ही जैसे आप कविता कोई पढ़ते हैं कोई ऐसी कविता लिख दी आप नहीं पढ़ेंगे उसमें विम्ब का विधान होता है तभी वो आपको आकर्षित करती है तभी उसमें आपका जो है आप मुक्द होते हैं आप तभी उसको मुक्द भाव से पढ़ते हैं उसी को रस कहते हैं उसी को सुंदर्य कहते हैं ठीक है तो विम्ब का मुक्धे होत करके उनका शंप्रेशन करते हैं वो आपके सामने जो चीजे प्रस्तुत करते हैं अपनी मोर्थ और अमोर्थ भावों से वो चीजे आपको तभी समझ में आएंगी जब उनमें विंब दिया गया होगा उनको सही रहं से प्रस्तुत किया गया होगा तो उनके जो विंब से ही पार्ठक को जोड़ा जाता है तो यह यहां पर हमने पढ़ा है अब यहां पर इसकी व्याख्या देख लेते हैं कि सब्दों या रचना के माध्यम से रचनाकार रचना को विंब जैसे रूप प्रतिरूप या मॉडल का आकार देने का प्रयतन करता है तथा वाण विसे का कें प्रतिरूप के द्वारा समझते हैं क्योंकि कविता लिखी गई है वो किसी पर आधारित करके लिखी गई है लेकिन उसको डायरेक्ट उसी का नाम नहीं दिया जाएगा है तो उसमें क्या होता है कुछ प्रतिक कुछ विंब का प्रयोग किया जाता है नेश्ट देखिए आ अगर किसी को प्रतिक किसी का दिया गया है ठीक है जैसे महादेवी बर्मा ने अपने प्रतिकों में किसे जोड़ा है बादल को जोड़ा है दीपक को जोड़ा है तो उन्होंने प्रतिक दिया है उसी तरीके से उसमें अर्थ है कि यह जो बादल है जो दीपक है वो क्या है इसा नहीं है, एक सब्द का अर्थ होता है, लेकिन अर्थ हमेशा एक ही रहता है। नहीं होता है यह चीज गलत है यहां पर ठीक है एक सब्द का अर्थ होता है यह जैसे कोई कोशन पूछा जाता है कि सब्द में अर्थ नहीं होता है तो सब्द में अर्थ नहीं होता है लेकिन अर्थ में हमेशा निश्चित होता है यह गलत है क्योंकि किसी नाम को आप किसी भ संभावन नहीं तो होती है बिम जो है उसमें तो अर्थ होगा लेकिन अर्थ हमेशा निश्चित हो ये गलत है तो यहां पर यह चीजें आपने देखी है अब यहां पर देख सकते हैं कि बिम जिसे प्रतीक भी कहते हैं ठीक है बिम जो है उसी को प्रतीक कहते हैं या रूप य या model जैसे हम कहते हैं अभी हमने पढ़ा है तो अर्थ की संभावना नीध होती है पर तो अर्थ हमेशा निश्चित नहीं होता है आपका किलियर हो गया कि जो विम्ब दिया जाते हैं वो दूसरा नाम दिया जाता है दूसरा अर्थ दिया जाता है अब उस विम्ब के आधार हम उसके कई अर्थ निकाल सकते हैं तो यह चीज थी जो आज इस क्लास में हमने समझी कि विम्ब क्या है आई होप आपको यह क्लास विल्कुल के लिए हो गई होगी कि विम्ब और प्रतिक क्या है मिथक क्या है मैंने बीच वीच में आपको यह भी बता अगर आपने वह क्ल बनाना चाहिए कौन सा टॉपिक आपके लिए टफ है तो अगर आपको ये आसान तरीके से समझ आ गिया हो तो आप हमें जरूर बताईएगा कॉमेंट वक्स में और साथ ही लाइक कर दीजिएगा और सेयर कर दीजिएगा धन्यवाद